तो दोस्तों अगर आप होंडा सिटी तलाश कर रहे हैं लेकिन सेग्मेंट में लेना चाहते हैं तो खलाल हमारे पास एवलेबल है 2014 की होंडा सिटी देख सकते हैं और यूज सेग्मेंट में काफी अच्छी डील है जैसा कि हम आपके साथ शेयर करते होंडा की ये पावर्फूल गाड़ी अपने सेग्मेंट में मोस्ट पॉपुलर गाड़ी है इसपेस, फीचर, कमफर्ट सभी कुछ इसमें जबरदस्त मिलता है और सीधे-सीधे आप इसे कमपेर कर सकते हैं यहाँ पर डेजायर के साथ में लेकिन डेजायर से तो बहुत ज़्यादा कमफर्टेवल, फीचर से फुल और स्पेसियस भी है और डीजल में 97.89 BHP की पावर देती है, 200 NM का टॉर्क देती है और बूट स्पेस भी बहुत जबरदस्ता आता है, अपनी सेग्मेंट में सबसे ज़्यादा 506 लिटर की और यहाँ पर आपको ये गाड़ी मिल रही है, सेकंड हैंड सेग्मेंट में फीचर काफी अच्छे होते हैं इस गाड़ी में, आप सबसे पहले इसका प्रोफाइल, टैर, कंडिशन, फ्रेंट ब्यू, साइड ब्यू, बैक ब्यू देख लीजिए उसके बाद में इंटियर भी आपके साथ शेयर करेंगे इस गाड़ी के अंदर आपको मल्टी फंक्शन स्टेरिंग वील मिलता है, देख सकते हैं आप और ये आपका एडवांस इन्फो टैर्मेंट सिस्टम है बिल्कुल आप यहाँ पर टाइम वाइज देखना होगा, क्योंकि ये 2014 का मोडल है अब तो खेर बहुत अपग्रेड हो चुका है, नेक्स जनरेशन मोडल्स आच चुके हैं इसके लेकिन गाड़ी काफी शानदार है, ये तो कहने के अब शक्ता नहीं है और मैनली फीचर्स आपको इस वर्जन में भी एंटी लोकिक ब्रेकिंग सिस्टम या फॉग लाइट फ्रेंट वगरा सब मिल जाएंगे और एर बैक भी मिलेंगे, और फोर सिलेंडर की ये गाड़ी है, फ्यूल सप्लाई सिस्टम डारेक्ट इंजेक्शन का आता है मैनल ट्रांस्मिशन के साथ है, और डीजल में ये गाड़ी एवेलेबल है दोस्तों और स्टेरिंग इसका इलेक्टिक टाइप में है, टेलेस्कोपिक और टेल्ट आता है और यहाँ पर आप इसका देखिए, इसका रियर व्यू देखिए, आप बिल्कुल यहाँ पर आपको आइडिया हो जायाँगा कि यहाँ पर गाड़ी किस कंडिशन में एवेलेबल है और वीडियो सेयर करने का मकसद भी यही होता है इसमें आपको यहाँ पर देखिए गया फ्रेंट में और इसके अलावा आपको देखिए निखामाल लीजिए अने फीचर्स भी आपको सेयर कर देते हैं जो इस गाड़ी में मिलते हैं अगर बात करें हम इसके माइलेज की तो इसका जो 1.5 लीटर का ये डीजल का इंजन है 24.1 के माइलेज देता है यानि 24 के करीब का माइलेज देता है जो ARI सर्टिफाइड है रोड कंडिशन में कम और ज़्यादा हो सकता है वो डिफ्रेंस आता है अजने फीचर्स में आपको एंटी लोग ब्रेकिंग सिस्टम इसके अंदर मिल जाएगा पावर विंडो मिल जाएंगी फ्रेंट के अंदर और इसके अलावा मैनली आप देखिए इसमें रियर एसी वेंट भी है और इस गाड़ी का टर्निंग रेडियस है 5.3 मीटर प्रेंट में वेंटिलेटर डिस्ट ब्रेक मिलते हैं और रियर में आपको ड्रम ब्रेक मिलेंगे यहाँ पर यह आप देख सकते हैं इसके अलावा सीटिंग कैपसिटी 5 है और यहाँ पर देखिए आप यह यह यूपी 14 का नंबर है और जब भी आप जाते हैं गाड़ी को सबसे पहले टेस्ट ट्राइब कीजिए गाड़ी की कंडिशन देखिए हलाकि गाड़ी का ओवराल लुक हम आपको सौर्ट में ही हमेशा हर वीडियो में शेयर कर देते हैं जहां पर आपको उसका इंटियर भी बता दिया जाता है एक्स्टियर भी बता दिया जाता है आगे आपको शेयर करेंगे एप्रोक्स कितनी चली हुई है और डीलर की इसमें कितनी डिमांड है यानि एक एप्रोक्स प्राइज क्या इसका मांगा जा रहा है तो दोस्तों 2014 की ये हॉंडा सिटी 72K के आसपास रनिंग है और आस्किंग प्राइज है 5.50 लाग जिसे आप एक इंडिकेशन प्राइज मान सकते हैं क्योंकि गाड़ी कोई CBO आप कहीं से भी लेते हैं पैसल आपको विजट करना होता है जिस भी गाड़ी की आपको requirement है जाके test drive कीजिए, documents चेक कीजिए, engine conditions देखिए और सब कुछ देखने के बाद में तब आप अपने लिए वहाँ पर उसका final decision कीजिए रही बात finance के बारे में तो आपको जितनी भी यहाँ पर हम गाड़ियां share करते हैं एप्रोक्स 99% आपको finance की facility मिल जाती है अगर आपको आवशक्ता होती है वरना तो जो यहाँ तक के budget में कोई आवशक्ता होती भी नहीं है तो यह देख सकते हैं आपकी Honda City 2014 variant 72 कोई running और NCR का number है बेसक आप कहीं से भी लें All over India आप जहां से भी इस वीडियो को देख रहे हैं आप purchase कर सकते हैं आपके नाम पर NOC कराकर दी जाएगी कोई दिक्कत नहीं है original documentation होगा सारा आपको यहाँ पर कूर संतुष्टी से मिलने वाला है बाकि आपको अपने साथ कोई ना कोई expert बंदा ले जाना है जो चेक करें और आपको उसके बारे में बताए अगर आप जादा नहीं जानते हैं और चैनल पर अगर आप देखना चाहते हैं अपनी किसी मन पसंद गाड़ी को जिसे आप तलाश कर रहे हैं तो comments box में लिकिए आपके साथ next time वो गाड़ी share कर दी जाएगी